है यह रुए इसरो बात हैरे मिडिल वास्तू की आप मैं यह स्टार्टिंग में बोल रहा हूं रेमेडी कुछ नहीं होती हिता पेड़ा सा है न है पुर्णे क्या जैंदीयर वास्तू पर रेमेडी कुछ होती नहीं है remedy है हमारी अफचिंतन मंद से सचित मंद की यात्रा है हम जो मन में धारण करते हैं हम जो मन में अपने ख्याल लाते हैं और हम जो फीलिंग्स लाते हैं और उसके बादम से जो energies क्रेड होती है उन energies के ओपर काम करते हुए हम जब अपनी मंजिल को टाय करते हैं अपने लक्षे क टाय करते हैं वो एक्टिली रेमेडी होती हैं बाकी जितने भी equipments होते हैं इंतने भी परधारत होते हैं वो सारी चीजे हमें help करती हैं उनको प्राप्त करने में इंतना ही काम है अगर हम इन सब को balance करना सीख जाएं तो रेमेडी अपने अब होनी शुरू हो जाती हैं we are nobody in this world to do any remedies it is all divine force it is all God gift it is all blessings of the our gurus everybody's gurus कि कि शमता वनी में ही है जो कुछ कर सकते हैं हम तो सिर्फ followers हैं हम प्रयास कर रहे हैं उस प्रयास के बाद हमसे बहुत साही energies को हम कोशिश करते हैं कि अपने अपने आपको balance कर सके align कर सके उन energies के मादारे में हम energies को balance नहीं कर सकते हैं we can balance ourselves हमारा control हमारे पे हैं हमारी energies के जो कॉस्पिंग energies पें हमारा control थोड़ी है यह यूनिवर्सल्स यह वरी powerful हम सिर्व अपने आपको control कर सकते हैं हम अपने पंचितत को control कर सकते हैं अगर हमने अपने पंचितत को control करने की थोड़ी भी शम्ता दिखाई कोशिश करी माग पर चले हमारा अब चेतन मंद control होता है उसको रहा मिलती है हमारी remedies शुरू हो जाती है वहीं से हो नहीं actually तो बाकि जितनी भी चीज़े हैं बाकि जितनी परदार्त हैं वह सारी उस यात्रा में helpful और स्पोर्ट सिस्टम का काम करते हैं सबको पता है पांच पंचितत होते हैं पांच पंचितत अगनी प्रत्वी वायू जल और नकाश यह बास सबको पता है पुरा शरीर उससे बना है जगत पंचितत से बना है पुरा वातवर और पुरा यूनिवर्स पंचितत से बना है तो और वी टू कंट्रोल पर्चित होता है हम अपनी बाड़ी को कंट्रोल करने तो बड़ी बात है अब पंच तर्थ के अदर कुछ elements होते हैं हमेशा साउंड पांच जो हमारी इंद्रियों होती है में साउंड सुनना तच करना शेप अकार टेस्ट और खुश्पू स्मेल यह पांच पंच तर्थ में पांच तरके elements होते हैं जो की हमारे को अपने पूरे सिस्टम में नदर आते हैं और जोनकी परक करके हमारे को थोड़ा थोड़ा alignment करना ही यह पूरा का पूरा पूरा पंच तर्थ इसके साबसा अगर आपम देखें पांच element में सबसे जो पांचो element होते हैं वो होते हैं अर्थ पांचो जो senses होती हैं वो होते हैं अर्थ के अंदर अर्थ के अंदर sound, touch, shape, taste, smell पांचो होती है इसलिए जो विक्ती का अर्थ बहुत स्ट्राउंग होता है वो विक्ती को इन सेंसिस का कंट्रोल बहुत स्ट्राउंग होता है और वो ग्राउंडड परसनेलिटी होता है और जिसमें सिर्फ एक ही सेंस होती है साउंड वो होती है स्पेस इसलिए मेडिटेशन स्पेस से होता ह क्योंकि धुर्वनी जो होती है वो meditation का part है बाकी रगी तीन water में चार senses होती है water में smell नहीं count होता rest everything counts in water that is sound, touch, shape and taste counts in water and fire के अंदर taste और smell count नहीं होता which means fire have sound, touch and shape and then the air which have sound and touch अब हम धरती पे रहते हैं धरती पे रहते हैं पंच माबूतों का हमारा श्रीर बना है universe में हम उसके साथ रहते हैं पुरा universe ब्रामान की creation पंच माबूत से होई है इन five senses को हमारे को अपने जीवन के साथ चलाना है और इन senses को चलाने के लिए हमारे को इन senses के उपर अपना control strong करना है और इस control को strong करने के साथ हमें अपनी दिशाओ को समझना है तो हम अपनी वास्तु को control में लाने की कोशिश कर सकते हैं परियास कर सकते हैं क्योंकि हम सब लोगों की body अकार जैसा है जैसा हमारा सबका body अकार है वैसा हमारा घर का वास्तु हमें परदान होता है और हमारे घर के वास्तु में जो चीजों की कमिया होती है जो जगाओं पे gaps होते हैं वो उसकी बरपूरती हमारी बॉड़ी करती है विकारों के रूप में हमारे को जो नाना पकार की विकार आते हैं तकलीफ बीमारी रिलेशन्स की इश्यूज और नाना पकार की समस्य जो आती है उन सबकी बरपाई हमारी बॉड़ी कर रही होती है हमारे भवन के दोशों के बदल में हैं इसलिए वास्तु की इंपॉर्टनेस आ जाती है ताकि हमारी बौड़ी हम अपनी बौड़ी से कन्सेट करेक्ट करते हैं हमारी बौड़ी को ت Gao काम हो हमारी चेठ्टुना को, हमारी काया को तकलीफ कम हो हमें इस दुनिया भी भी आसपास के च्छितर है उन सब जिसमें हम बिलॉंग करते हैं जहां से हम कनेट करते हैं उन सब को कंट्रोल बैलेंस करने की कोशिश करते हैं ताकि हमारी जो काया है वो नीरोगी या कम तकलीफ से जीवन को अच्छे से वितीत कर सके और यही वास्तू की अंदर रेमेडियर परदाता काम करता है जब रेमिडिस की बात करते हैं जो लोग एस्टरोजी जानते हैं वो लोग चार चीजों बड़े ध्यान से समझ सकते हैं ध्रम अर्थ काम बोख्ष चार चीज आती है एस्टरोजी में जो लोग एस्टरोजी करते हैं उन लोगों को राम से पता है ध्र किसे कनेट करते हैं, वेल्थ से कनेट करते हैं, और डिजायर को किसे करते हैं, या काम को डिजायर से कनेट करते हैं, डिजायर कुड बी दी बॉडिली डिजायर, डिजायर कुड बी दी मेटलिस्टिक डिजायर, डिजायर से कनेट करते हैं, और मुश को कनेट करते हैं, लिब करते हैं अबी मोक्ष को पाने के लिए ऊपर के तीन ऊपर के तीन जो द्रम अर्थ काम है उससे इनसां उपर उड़ता है तो मोक्ष की यात्रा की तरफ जाता है और ये चारो के चारो जो आप эту आस्लोजिय पढ़ते है चारों चीजे connect कृती हैं हमारी सीधी सीधी हमारे भोषण के direction और हमारे भोषण की direction जितनी strong होंगी जिस दिशा की उस दिशा के ये on questão के ये element हमारे लिए काम करते हों ने दर आएंगे अब खुद भीड कर सकते हैं आपके अपने डारेक्शन को कनेट करने की कोशिश भी कर सकते हैं यहापे हम रिवर्स चलते हैं या असान तरीके सा समझने कोशिश करते हैं काम डिजायर में फायर बहुत होती है अगनी तब बहुत होता है तो साउत आ का अगनी तब से कनेट करता है और जुसके घर का अ भावनाय बहुत ज्यादा होंगी. Desire could be metalistic, desire could be physical. It is not always related to sexual. Please, क्योंकि ही बहुत बड़ा मित YouTube के चैनल बाद्यम से आता है. It is not always be. It is more related to the metalistic. And dharam, north. The four main directions of the house, north, east, south, west. North, dharam, east, west, south, calm, and south, calm and the west is moksh. अपने घर की चार डिरेक्शन, चार इन elements से connect करके देख लें. आपको काफी सारे results प्राप्त होने शुरू हो जाएंगे. सब्सक्राइब आना शुरू हो जाएगा. आपका कहां पर क्या क्या चीज़े, balance ही, balance है. यह बहुत बड़ी remedy है. अब बहुत straight forward remedy है. क्योंकि हमारा subject ही remedy है, तो हम काम ही remedy से करेंगे. थियोरी थियोरी भी करेंगे थोड़ी बहुत. बैकि majorly हम remedies पर काम करेंगे. majorly. और while doing this, while doing this, हम जतनी भी बकार की remedy हम करते हैं, चाहिए वो 16 zone वास्तू से करें, महावस्तू से करें, वैदिक वास्तू से करें, परामिड वास्तू से करें, energy वास्तू से करें, अब you name the वास्तू, we will do that remedies into this course, into this journey. अब हम पंच्छे तत्की बात कर रहें थें, पंच्छे तत्की हम स्पेस को निकाल दें, ब्रमा जी का कार है ब्रमा जी कॉस्मिक एनरजी है जिसको ब्रमा जी हम डिटेलिंग में बात करेंगे इन पर आगे जाके बट अगर हम इस पेस को उटा दें और चार हमारे पास तत्व बसते हैं आगणी पित्वी वायू अन जल इनकी अपनी फ्रेंट्शिप अगर हम बैलन के अंदर जैसे अगनी कैसे होती है यह सब चीजे में बात करेंगे हम डिटेलिंग में